जय स्री राम जय हनमान ओम स्री हनुमन ते नमा हनमान जी का असिरवाद सदा आप पर बना रहे हनमान जी का असिरवाद से आपका भग युदे हो जीवन वे सुक समरिदी सो भग बरे आपका कल्यान हो निश्चे प्रेम परतीत ते बिने करे सनमान तेहीं के कारत सकल सुब करें हन्मान हन्मान जी आपको भग्य साली बनाए संकट से रच्छा करो हे महावीर हन्मान संकट मोचन किरपानिधान जय हन्मान जय जय हन्मान तुलारासिवारो रविवार का दिन 26 दिसंबर आयुसमान योग 10 बचकर 24 मिनर तक उसके बाद स्वभग्य योग आरंब होगा उ सुक्रे विरस्पति चंद्रमा की द्रिष्टी उत्रा फागुनी नचत्र में सुर्ज बुद्ध का परभाव बड़ी सफलता काम्याबी खुसकबरी भग्य में धन संपत्ते का सुक जीवन में खुसियों को बढ़ाने वाला सुन्दर योग बना रहा है आज उत्रा कुन्ली के तीर्तिय भाव में सुर्ज और बुद्ध का गोचर है सुर्ज किस्मत को चमकाएगा तो बुद्ध आपके जीवन में सवभग्य का योग बनाएगा सुर्ज आपके लाबस्थान का स्वामी और बुद्ध भग्यस्थान का स्वामी है सुर्ज और बुद्ध एक साथ आपकी कुंडली के तिर्तिय भाव में गोचर कर रहा है जिसकी पुन्ध द्रिष्टी आपके भग्यस्थान पर है भग्य अस्थान पर जब सुर्ज और बुद्ध की दृष्टी आपकी जीवन में सौभग्य लाब का योग बनाएगा सुर्ज जो लाब अस्थान का स्वामी है आपके मन से निरासा के भाव को बाहर करेगा वहीं बुद्ध जो भग्य स्थान का स्वामी है तरक्की का उसर लेकर आएगा आज के दिन इंकम में बिर्धी होगी मान सम्मान में बिर्धी होगी कार्ज में सफलता मिलेगा आत्मिस्वास में बहुत्री होगी सूर्ज और बुद्ध का परभाव उत्रा फागुनी नचत्र में आपके लिए बड़ा भग्य साली होगा क्योंकि सूर्ज के मित्रगरा चंद्रमा मंगल और विरस्पती चंद्रमा आज आपकी कुंडली के लाबस्थान में उद्य हुआ है जबकी मंगल धन अस्थान में गोचर कर रहा है और विरस्पती पंचम भाव में जब ऐसा योग बनता है तो आपके परिवार में खुसियां बढ़ती है आपकी जीवन में सुख बढ़ता है प्यार बढ़ता है आपकी जीवन में परिस्थिती बदलने लगती है आपकी जीवन में ये जो समय है आपके लिए बड़ा सुख है जीवन की परिस्थिती तेजी से बदलेगी भग्य का साथ मिलेगा आत्म विश्वास की बिर्धी कार्ज की सफलता जीवन को सुखमे बनाएगा आज आप धन उपारजन करेंगे मिहनत से काम करेंगे आपकी बानी में मधुरता होगी अपने काम पर आप ध्यान देंगे जिसके कारण मन में सांती और आत्म विश्वास भरपूर होगा कारोबार में उनती का लाब है आपकी जीवन में स्वभग्य का योग है आज ये दस बचकर 24 मिनट के बाद स्वभग्य योग है स्वभग्य योग में सुर्ज और बुद्ध का परभाव आपके लिए बड़ा सुभ होगा जो संपत्ती का सुख देगा मेहनत का अच्छा परिनाम लाएगा उर्जा साहस महतो कांचा को बढ़ाएगा इस्तरी और धन का सुख आपको मिलेगा आज आप इस्त्री के प्यार में आसक्त होंगे इस्त्री का सुख आपके मन को भाएगा इस्त्री का प्यार आपके जीवन में खुसियों को बढ़ाएगा और इस्त्री का भोग मन में संतुष्टी देगा यानि आज आपके जीवन में किसी इस्त्री से लाभ का योग है ऐसा इसलिए किया सुक्र विरस्पती सनी की द्रिष्टी है सुक्र सनी के साथ गोचर कर रहा है सुक्हस्थान में जब सुक्र और सनी एक साथ गोचर करता है तो एक तरफ तो आपके जीवन में सुख बरता है दूसरे तरफ इस्त्री से प्यार बरता है इस्त्री का सुख मन में सांती देगा इस्त्री का प्यार खुशी देगा और इस्त्री का भोग आपके मन में संतुष्टी देगा क्योंकि सनी जब सुक्र के साथ सुखस्थान में गोचर करता है तो तन का सुख देता है मन का सुख देता है धन का सुख देता है यानि आज कार्चेतर की कठनाईया समाप्त होगी बहुत दिनों से जो उल्जन रह रह कर आपको परिसान कर रही थी उस उल्जन से आपको छुटकारा मिलेगा क्योंकि बुद्ध के मित्रगरा सुर्ज सुक्र राभू सुर्ज का बुद्ध के साथ गोचर करना सुक्र का सनी के साथ और राभू का अस्ट्रम भाव में गोचर करना तरकी के नए नए आउसर मिलेंगे कारच्छेत में परिवर्तन होगा परिश्रम से लाब होगा जीवन में सुख बढ़ेगा और सुखत समाचार मिलेगा एक नई सुरुवात आपके जीवन में आपके दिन को सुन्दर बनाएगा और आपके जीवन में सफलता का योग लेकर आएगा सुप समाचार से मन में खुसी होगी परिवार में सांती सम्रिद्धी होगी आपकी जीवन का कष्ट खत्म होगा और आप स्वस्थ होगे अपने कार्च को मिहनत से करेंगे तो बड़ी उपलब्धी और तर्की भी आपकी होगी आज राभू की चाया है सुक्र विरस्पती सनी की द्रिष्टी है आज का दिन बड़ा भग्य साली है क्योंकि तुलारासी वारू के लिए आज सरवात सिध्धी योग त्रिपुसकर योग स्वभग्य योग मानो भग्य आपका चमकने वाला है आपके जीवन में लाब और सुख आने वाला है क्योंकि लाब अस्थान का स्वामी सुर्जे और भग्य अस्थान का स्वामी बुद्ध एक साथ प्राक्रम अस्थान में गोचर कर रहा है साथ ही विरस्पती पंचम भाव में गोचर कर रहा है परिवार की स्थिती बड़ा अच्छा होगा परिवार में खुसियां बच्चों की उनत्ती परिवार का साथ आपकी जीवन में सुख को बढ़ाएगा आज आप कुछ नया करने की कोशिस करेंगे और आप सफल भी होगे आज ये आपकी जीवन में जो उनत्ती का उसर है वो धन भी देगा, मान सम्मान भी देगा आपको आगे भी बढ़ाएगा परिवारी के रिष्टे मजबूत होगे कोई खास काम आज आपका पूरा होगा तो आज आपकी जीवन से नकरात्मक विचार दूर होगे इस्तिती आपके पच्छ में होगी सुप समचार मन को परफुलित करेगा आज का दिन आपकी परतिवा निखर कर सामने आएगी आप जो करना चाहते हैं तो करी मेहनस से करते जाएं आपकी जीवन की समस्या समाप्त हो रही है आपकी जीवन में खुसियां बढ़ रही है आपका जीवन खुसियों से भरपूर होगा क्योंकि आज जीवन में खुसियों को बढ़ाने वाला सुर्ज और बुद्ध का परभाव तुलारासिवारों के लिए उत्रा फागुनी नचत्र में बड़ा सुभ होता है आप सुर्ज के कारण ही धन कमाते हैं बुद्ध के कारण ही आप लक्की बनते हैं और सुक्र के कारण सुखों का भोग करते हैं विरस्पति आपके परिवार में सुख बढ़ाता है तो रावु आपके जीवन के कश्टों को खत्म करता है आज संतान प्राप्ती का भी योग है संतान की सुख की प्राप्ती होगी यानि आज आपके जीवन में मन के मुताबिक सारे काम पूरे होगी आज आपके जीवन में खुसियों का आगमन होगा आज आपके जीवन में उनत्ती होगी सम्रिद्धी होगा स्वभग्य आपके भग्य को चमकाएगा आज का दिन तुलारासिवारू के लिए बड़ा सुभ है सोचेवे कार्ज पूरे होगे कोई बड़ा फैसला लेने में आप सफल होगे आज आपके जीवन में तरक्की का है धनलाब का उसर भी मिलेगा तुलारासिवारू आज आपकी कुंडली के प्राक्रमस्थान में सुर्ज और बुद्ध बैठा है उत्त्रा फागुनी नचत्र का सुर्ज बुद्ध जब प्राक्रमस्थान में बैठकर भाग्यस्थान को अपनी द्रिश्टी से देखता है तो आपके भाग्य के सितारे चमकते हैं आपका सोयावा नसीब भी जाकता है आपकी जीवन में उनत्ती होती है खुश खबरी मिलती है भाग्य का साथ मिलता है बड़ी सफलता मिलती है आज राभू अश्रम भाव में बैठा है जबकि मंगल और केतु धनस्थान में गोचर कर रहा है मंगल और केतु जब धनस्थान में गोचर करता है तो रोजगार के नए उसर मिलते हैं आप महनत करते हैं जीवन में बहुत कुछ पाते हैं कोई नएा काम सिख्ते हैं आपके जीवन में आगे बनने का योग है आपके जीवन में सव्भğinग का योग है तुल्यार आज का दिन हर तरह से आपके लिए तरकी सम्रिद्धी और आपके भाग्य को चमकाने वाला सुन्दर योग बना रहा है। तो तुलारासिवारों के लिए आज का दिन हर तरह से ब्रसांदार है। आपके जीवन को सुखत बनाएगा, आपके जीवन में रोमान्स को बढ़ाएगा, नई नई परिस्थितियां आपके जीवन में लाभ दिलाएगा, और आपके जीवन में खुसियों को बढ़ाएगा, आज तुलारासी वारू के लिए कुछ अच्छे मौके मिलेंगे, तुला में सम्रिद्धी लेकर आएगा चेहरे पर मुस्कुराहत होगी आपकी जीवन में मंगल जो धन अस्थान में बैठा है धन से परिपून करेगा और राभू जो अस्टम्भाव में गोचर कर रहा है आपकी विग्न बाधा को खत्म करेगा आज हर तरह से सुर्ज का परभाव आपके लिए बड़ा सुभ है जो आपके दांपत्य जीवन प्रेम जीवन में खुसियों को बढ़ाएगा आपकी कोई खास इच्छा आज पूरी होगी और परिश्थिती बिलकुल आपके अनुकूल होगा जिसके कारण आपका उत्सा बढ बढ़ेगा अपने काम में चतुराई से आत्म विस्वास से आप काम करते जाएंगे जिससे आपको बड़ा लाब प्राप्त होगा तो विस्तार से रासी फल जानने से पहले चलिए जानते हैं आज का सुब मूरत ग्रहों की दसा आज का पंचांग 26 दिसंबर रविवार का दिन पॉसमा कृषपच की सत्मीति थी आयुसमान योग 10 बचकर 24 मिनर तक उसके बाद सौभग योग आरंभ होगा उत्तरा फागुनीन चत्र में सुर्ज बुद्ध का परभाव रावु की चाया सुक्र बिरस्पती सनी की द्रिष्टी सुर्ज पकर्मसथान में बैठ कर भग्यस्थान को देख रहा है सुक्र जो सनी के साथ सुक्भवण में बैठा है राहु जो अस्त्नभाव में गोचर कर रहा है विरस्त्ति जो पंचंभाव में गोचर कर रहा है जीवन में खुसियों को बढ़ाएगा इच्छाओं की पूर्ती करेगा हर परिस्थिती में लाभ देगा तेजी से उनत्ती करेंगे इस्त्री का सुख मिलेगा आकरसन बढ़ेगा मानो घर के दर्वाजे पर खुसियां आपकी इंतिजार कर रही हो मानो भग्य सफलता के दर्वाजे तक आपको पहुचा दिया हो क्योंकि आपके जीवन की हर समस्या का समधान संकल्ब सकती आपको जीद दिलाएगा आपके प्रयास सार्थक होंगे आप चतुर होंगे चालाख होंगे अपने जीवन में लाभ के लिए जो भी काम करेंगे उसम जीवन में बड़े बदलाव होंगे आज का दिन हर तरह से आपके लिए बड़ा भग्य साली है जो आपकी जीवन को सम्रिद्धी स्वभग्य और लाभ का योग देगा प्रेम से आपकी जीवन में खुसियां बरहेगी आपकी जीवन में आज उनती का योग है तरक्की का योग है आज का सुभ मुरत सुभा पांच बचकर 23 मिनर से छे बचकर 17 मिनर तक ब्रह्म काल में सुर्ज के प्रभाव से उत्राफागुनी नचत्र आयुसमानी योग में दिन की सुर्वात होगी सुर्ज जो लाब अस्थान का स्वामी है आपके जीवन में लाब और सम्रिध्धी लेकर आएगा आपके परिवार में खुसियों को बढ़ाएगा आपके जीवन में सफलता का योग बनाएगा काम्याबी तरक्की आपके व्यक्तित को प्रभावित करेगा समय सुभ है समय जिससे आपके जीवन में आकर्सन बढ़ेगा कामकाच की बाधाएं दूर होगी आपके जीवन में बेहतर परिनाम प्राप्त होगा त्रिपुसकर योग जो सुभा साथ बचकर बारा मिनर से आरंब होगा और सरवाज सिद्धी योग जो आट बचकर बियालिस मिनर से जोग में बुद्ध का प्रभाव होगा रावु की चाया होगी बिरस्पती की दृष्टी होगी त्रिपुसकर योग में बड़ा लाब मिलता है और सरवाज सिद्धी योग में भग्य चमकता है यानि आपके जीवन में सम्रिद्धी सौ भग्य का योग अनुकूल समय है भ चांत करके काम करें तो सारी बाधा चिंता खत्म होगी मनवांची सफलता मिलेगी भग्य में सुख भोगने का उत्तम समय आरंब हो गया है आज का अभिजीत मूरत 12 बचकर एक मिनर से 12 बचकर 42 मिनर अभिजीत मूरत में सनी की द्रिष्टी होगी सनी जो सुख अस्थान में बैठा है सुक्र के परभाव से सनी आपके जीवन में सुखों को बढ़ाएगा और विजय मूरत 12 बचकर पांच मिनर से 12 बचकर 46 मिनर का समय आपके जीवन में कोई बड़ी सफलता लेकर आएगा कोई बड़ी खुसखबरी और सुख समाचार मिलेगा अमरित काल रात्री 10 बचकर 8 मिनर से 11 बचकर 45 मिनर इस दौरान इस्त्री का सुख मिलेगा परिवार में सम्रिद्धी बरेगी बच्चों से खुसियां मिलेगी सुक्र भिरस्पती सनी की द्रिश्टी आज आपके लिए सुख है आज सुर्ज बुद्ध का परभाव है उत्रा फागॣीन अच्छत्र है रविवार का दिन है दिन की सुरुवात पस्चिं दिशा की तरब से ना करे आपके लिए लकी कलन नीला होगा लकी नमबर वन होगा तुलारासिवारो आज रुद्राच की पूजा करें तो आपके जीवन में बड़ा लाब होगा दिन सुभ है समय सुभ है भागे के सितारे चमक रहे हैं हनमान जी का दर्शन करें हनमान जी की पूजा करें भग के और भी जादा साथ देगा किस्मत के सितारे बुलन होंगी हनमान जी का असिरवाद आपके जीवन में लाभ और उनती लेकर आएगा हनमान जी का असिरवाद आपकी किस्मत को चमकाएगा तो हनमान जी का धर्सन करें हनमान जी की पूजा करें सुम मुरत में अपने काम को करें तो उत्रा फागुनी नचत्र का सुर्ज बुद्ध का परभाव राभु की छाया सुक्र विरस्पती सनी की दृष्टी आपकी जीवन में लाब धन सुख देगा सफलता देगा कामियाभी देगा तो तुला रासिवारो ग्रहों प्याधारित अपने रासिफल के लिए रासिफल को लाइक करें सब्सक्राइब करें किसी भी भगवान का नाम लिखें कॉमेंट बॉक्स में आपके जीवन में बड़ा सुक और धन का समय है बड़ा लक्की दे है आपके जीवन में लाब होगा तो आज के लिए अतना ही फिर मिलेंगे इसी रासि पलकार्च करम में तब तक ले मुझे आग्या दें आपका दिन सुभो जै स्री राम जै हन्मान संकत से रच्छा करो हे महावीर हन्मान संकत मोचन किरपानिधान जै हन्मान जै जै हन्मान जै स्री राम जै हन्मान जै स्री र झाल जाय हन्माँ